नमस्कार कापिटल टीवी उताप्रदेश देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ सुनाली जोशी यूपी विधानसभा पास आते ही सियासी बयानबाजी काफी तेज हो गई है वही आरोप प्रत्यारोप की राजनीती भी लगातार जारी है चुनाव में जिन्ना शाहिन बाग के बाद अब लैला मजनू के एंट्री हो गई है कुछ दिनों पहले बारबंकी में हुई जनसभा में असुदुद्दीन ओवेसी ने यूपी में शाहिन बाग बनाने की धम की दी थी अब उन्होंने जौनपुर में भी एक बड़ा बयान क्या है क्या है ये नया बयान आपको इस रिपोर्ट में दिखाएंगे खुद को दूसरी पार्टियों का एजेंट बताने से बौक लाए असुदुद्दीन ओवेसी ने पलटवार करते हुए खुद को लैला कहा है AIMIM प्रमुक ने कहा कि वो लैला है और ये तमाम उनके मजनू है असुदुद्दीन ओवेसी ने जौनपुर में चुनावी रैली को संभोधित किया इस दुरान AIMIM प्रमुक ने बीजिपी समेट तमाम सियासी दलों पर जम कर हमला बोला कुछ दिनों पहले उन्होंने 12 बंकी में केंद्र सरकार से NRC वापस लेने की मांग करते हुए यूपी में भी शाहीन बाग बनाने की धमकी दी थी उनके इस बयान पर CM योगी ने सक लहजे में चैतावनी दी थी यूपी वजान सबा चुनाफ पास आते ही सभी दल सत्ता पर काबिज होने का सपना देख रहे हैं यही वज़़ है कि अटपटी बयान बाजी देने से भी नहीं चूक रहे हैं सियासी दलो के नेता जनता का ध्यान रख अपनी तरफ खीचने के लिए बयान बाजी करते रहे हैं इसी कड़ी में अखिले श्यादव ने जिन्ना का जिक्र कर सियासी तुफान ला दिया था उसके बाद ओवेसी ने यूपी को शाहीन बाग बताने की धमकी दी थी अब एक बार फिर ओवेसी ने खुद को लेला और दूसरे दलो को उनका मजनू बता दिया है इससे पहले ओवेसी ने तीन करशी कानून वापस लिये जाने के बाद CAA और NRC वापस लेने की बात कही थी उन्होंने चैतावनी देते हुए कहा था कि अगर उनकी बात नहीं सुनी गई तो यूपी को शाहीन बाग बना दिया जाएगा उनके इस बयान पर कानपुर में CM योगी ने सक्त लहजे में चैतावनी दी थी अब एक बार फिर अटपटा बयान देकर OVC ने यूपी के जनता का ध्यान खुद की तरफ खीचने की कोशिश की है यूपी विधान सबाचुनाव में अब लगातार बयान बाजी का दौर शुरू हो गया है कभी विपक्ष सरकार पर हमलावार है तो कहीं जन्ना का धिकर इसी बीश यूपी के राजनीती में हल्चल मचाने वाले असुद दीन OVC ने कहा कि वो लैला है और ये तमाम उनके मजनु है इस रिपोर्ट में मेरे साथ इतना ही बने रहे है क्यापिटल टीवी उत्ताप्रदेश के साथ जय है